So yes, welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Bharat Electronics Limited सरकारी कंपनी नवरत्न पीएसयू की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2023, जहां पर सीटीसी प्रोवाइड कर रहे हैं 12 लाख पर एनम। बहुत बढ़िया सीटीसी है और टेंशन मत लीजिए, विदाउट गेट स्कोर सिलेक्शन होगा क्योंकि इनके ओर से रिटन टेस्ट फिर इंटरव्यू कंडक्ट होने वाला है। पर देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले बता देता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। सबसे पहले सबसे important, B B tech in specific branches से अप्लाई कर सकते हैं, जैसे electronics, electronics and communication, electronics and telecommunication या मैकेनिकल। दूसरा, एक साल का एक्सपीरियंस नीडेड है, फ्रेशर्स अप्लाई नहीं कर सकते। तीसरा, ये फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस का जॉब है, परमानेंट जॉब नहीं है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो, फिट होते हो ये क्राइटेरियाज में, तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो, ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुँच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। तो चलिए अब डाइव इन करते हैं सीधा ऑफिशियल पीडीएफ की तरफ। और डाइव इन करने से पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट, Job Updates कम्युनिटी पर थाउजेंड प्लस स्टूडेंट्स जुड़ चुके हैं और अगर अभी तक आप नहीं जुड़े हो तो Shrenik Jain Study Simplified app की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में भी है, डाउनलोड कीजिए, विजिट कीजिए और इस कम्युनिटी में पार्टिसिपेट हो जाइए ताकि आप हेल्दी डिस्कशंस कर सको रिगार्डिंग कौन से टीचर से पढ़ाई कर रहे हो, कौन से कोर्सेज बढ़िया है, ऑथेंटिक जेन्युइन रिव्यूज़ देना, टेस्ट सीरीज़ के बारे में, इंटरव्यू क्वेश्चंस के बारे में, सब कुछ आप वहाँ पर डिस्कशंस कर सकते हो, इवन मटीरियल शेयरिंग्स। तो चलिए अब यहाँ पर BEL के ऑफिशियल वेबसाइट पर यह नोटिफिकेशन आई है, अप्लाई नाउ का बटन आपको यहाँ से मिल जाएगा। अगर व्यू डिटेल एडवर्टाइजमेंट पर क्लिक करोगे तो ये वाला पीडीएफ ओपन हो जाएगा। सबसे पहले BEL Bharat Electronics Limited Navratna company है और ये फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस का जॉब यहाँ पर होने वाला है। मैकेनिकल वालों के लिए 5 साल का टेन्योर, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए 3 साल का टेन्योर। अपर एज लिमिट सभी के लिए सेम है, 28 इयर्स। पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस भी सभी के लिए सेम है, 1 ईयर किस में होना चाहिए आगे मेंशन किया गया है। मैकेनिकल के अंदर 18 वैकेंसी है, इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर 16 वैकेंसी है, कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, B B tech in respective domain होना चाहिए 4 साल का। अब यहाँ पर आप देख सकते हो अपर एज लिमिट मैंने कह दिया था जनरल ईडब्ल्यूएस वालों के लिए, बट स्पेशल कैटेगरीज वालों के लिए रिलैक्सेशन मिल जाता है। पे स्केल में सिर्फ बेसिक पे नहीं है, बेसिक पे के साथ साथ आपको D H R A perks allowances जो एक परमानेंट जॉब की एक होती है सैलरी स्ट्रक्चर, वैसा ही यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है, इसलिए आपकी C T C 12 lakh per annum की रहेगी। ठीक है, बी बी टेक में आपका फर्स्ट क्लास होना चाहिए और जस्ट पास भी चल जाएगा for S C S T P W D candidates. अब कौन कौन से डिसिप्लिन वाले अप्लाई कर सकते हैं? इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर electronics, electronics communication, telecommunication, communication, telecommunication. Mechanical के अंदर सिर्फ मैकेनिकल वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है जी।
पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस एक साल का किसमें होना चाहिए? इन डोमेन में होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए किसमें होना चाहिए? इन डोमेन में होना चाहिए। अच्छा, इसके अलावा अगर बात करें मोड ऑफ सिलेक्शन, मैंने स्टार्ट में बता दिया था that written test followed by interview ये होने वाला है held at Delhi NCR location. Yes, application fees रहेगी जो कि अच्छी खासी रखी गई है जनरल ओबीसी डब्ल्यूएस वालों के लिए, आप देख सकते हो 472, ये एक्चुअली 400 प्लस 18% जीएसटी है। और अगर आप S C S T P W D candidate हो उस केस में कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस आपको पे नहीं करनी है। हाउ टू अप्लाई अगर देखें तो यहाँ पर लिंक दिया गया है, यहाँ पर जाकर के अप्लाई कर सकते हो। वही लिंक मैंने यहाँ पर भी प्रोवाइड की है, तो आप देख सकते हो। अच्छा, इसके अलावा जब अप्लाई कर रहे हो तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट और क्या साइज़ होना चाहिए उसके बारे में भी यहाँ पर सारा मेंशन किया गया है। और यहाँ पर इंडियन नेशनल्स ही अप्लाई कर सकते हैं, अदर कंट्रीज़ वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात करें तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फोर्टीन अगस्त से स्टार्ट हो गया था, मैं वीडियो बना रहा हूँ एटीन अगस्त को, चार दिन में लेट हो चुका हूँ, ठीक है। तो कोई बात नहीं, आज आप अप्लाई कर सकते हो। कब तक अप्लाई कर पाएंगे? सितंबर तक अप्लाई कर पाओगे, वो भी नाइन्थ सितंबर ओनली। लास्ट डेट मैंने बता दिया। अब रिटन टेस्ट जो है फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर कहा गया है और ये टेंटेटिव है, एग्जैक्ट डेट आपको वेबसाइट पर ही मिल जाएगी और आपको ईमेल के माध्यम से भी बताया जाएगा, ठीक है जी। बस इतनी सी बात है। I hope you enjoyed the video, सब कुछ आपको समझ में आ गया। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Meet in the next video, up till then take care, bye for now, see ya, bye.